जब से B.Ed को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर किया गया है, तब से B.Ed के जो भी छात्र हैं वो लगातार तरह-तरह के प्रदर्शन कर रहे हैं, ट्विटर अभियान चला रहे हैं और सोशल मीडिया पर तरह-तरह के यहाँ पर प्रयास किए जा रहे हैं कि किसी तरह भी अध्यादेश लाकर या एनसीटीई कुछ नया करके B.Ed अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल कर ले। तो इसी को लेकर बड़ी अपडेट आ चुकी है और ये जानकारी आ, सुप्रीम कोर्ट के वकीलों के माध्यम से भी स्पष्ट कर दी गई है। जी हाँ, बहुत बड़ी अपडेट हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए B.Ed Vs btc मामले पर हर एक लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। जी हाँ, यहाँ पर आप इन्हें जानते होंगे, ये देवेश शर्मा हैं और ये B.Ed की तरफ से लगातार मामले को लड़ते आए हैं और ये आज की उन्होंने पोस्ट की है जहां पर उन्होंने बताया है कि रिव्यू पिटीशन दाखिल करने से पहले उन्होंने जब अपने सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ताओं से सलाह ली है तो उन्होंने जानकारी दी है कि अगर सरकार चाह ले तो इस फैसले को संसद में पलट सकती है और इस कारण से आप सभी लोग ज्यादा से ज्यादा अध्यादेश की मांग को तेज करें, ऐसा उनके वकीलों के द्वारा बताया गया है। जी हाँ, देखिए, इन अभ्यर्थियों के माध्यम से रिव्यू पिटीशन दाखिल करने की बात चल रही थी, लेकिन अभी तक रिव्यू पिटीशन दाखिल नहीं हुई है। वहां के अधिवक्ताओं का यह कहना है कि अगर आप सरकार पर दबाव बनाते हैं तो हो सकता है कि सरकार अध्यादेश ला सकती है, मतलब ला सकती है और उसे संसद में पलट भी सकती है और आपको शामिल भी कर सकती है। लेकिन क्या दोस्तों आपको लगता है ये इतना आसान है? ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि सरकार इतनी जल्दी कोई अलग से, क्योंकि इसमें कोई सत्र तो चल नहीं रहा है, ठीक है, इतना अलग से केवल इसके लिए एक अध्यादेश लाए तो इसके लिए इतना आसान नहीं होगा। सभी चीजें आप समझ सकते हैं। हाँ, है तो ये कि हो सकता है, लेकिन सरकार इस पर जल्दी से नहीं करेगी। एनसीटीई का भी पक्ष होना आपके लिए जरूरी है, तो वो भी नहीं है, क्योंकि एनसीटीई ने आज तक अपने रुख को स्पष्ट नहीं किया है, जबकि 11 अगस्त को मामले पर फैसला भी आ चुका है। तो ऐसे में ये चीजें बहुत ही उम्मीद इसकी कम है। फिलहाल अभ्यर्थियों के माध्यम से प्रयास किया जा रहा है और आगे जो भी अपडेट्स आती रहेंगी इस बारे में आपको तत्काल दी जाएगी और उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।